गुम है किसी के प्यार में शो से एक्जिट पर नील भट की वाइफ एश्वेरे शर्मा ने किया ऐसे रियक्ट एश्वेरे का फूटा आईशा सिंग और नील पर गुस्दा और कहिए बड़ी बात तो इस वीडियो को किजिए मैक्सिमम लाइक और चैनल पे नए हो तो साब रियूनियन का समय चल रहा है एक तरफ जहां पर एश्वेरे शर्मा खत्रों के खिलाड़ी सीजन 13 के रियालिटी शो में धमाल मचा रही है तो दूसरी तरफ गुम है किसी के प्यार में शो में जब से ही एश्वेरे शर्मा बाहर गई है तब से सईंग और विराट बहुत जड़ा करीब आ गए है और अब तो यह आखरी रियूनियन है जिसकी तारीफ चर्चा हर तरफ है तो भाई एश्वेरे शर्मा कैसे पीछे रह सकती है आपको बता दें एश्वेरे शर्मा ने साफ किया है कि वो आईशा सिंग पे नजर रख रही है आईशा और नील भट को वो किसी और प्रोजेक्ट में काम करते हुए नहीं देखना चाती है शर्मा ने यह साफ किया है कि वी आर प्रोफेशनल एक्टर से लेकिन जब आपके किसी मन मुताव होते हैं जब आपका किसी के साथ बहुत अच्छी बांडिंग नहीं होती है तो उनके साथ काम करके भी क साथ काम करें लेकिन आपको बता दे साहराट के फैंस जो की यूज फैन फालिविंग है साहराट की वो चाहते हैं कि एशर्य शर्मा आईशा सिंग और नील भट एक साथ एक ही शो में नजर आएं फिलहाल आपका क्या है ओपिनिन एशर्य शर्मा की क्या लगता है आपको क् बयान दे रही है या आप मानते हुजी नहीं वो एजन वाइफ बहुत ज़्यदा सिक्यूर है इसलिए वो इस तरीके की बाते कर रही है लिखिएगा जरूर अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में और इसे तरीके की वीडियो के लिए चैनल को साथ बाते हैं